नमस्कार दोस्तों, आइए हम बात करते हैं computer memory के बारे में। देखिए मेमोरी क्या होता है? मेमोरी वो होता है जहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई भी डाटा हम एकत्र करके यानी रखते हैं, वो क्या कहलाता है? मेमोरी कहलाता है। देखिए computer memory जो होता है मुख्यतः कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। नंबर एक होती है Primary memory और दूसरा होता है Secondary memory. अब हम बात करेंगे सबसे पहले Primary memory के बारे में। देखिए जो Primary memory होती है वो कंप्यूटर की कैसी मेमोरी होती है? मुख्य मेमोरी होती है। Primary memory भी मुख्यतः दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? नंबर एक होता है RAM और दूसरा होता है RAM. RAM क्या होता है? RAM कंप्यूटर की एक ऐसी मेमोरी होती है जिसको हम सहायक मेमोरी कहते हैं, जो क्या करता है, डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक एक्सेस करने में सहायता प्रदान करता है और डाटा को क्या करता है, रोकने में सहायता करता है। ROM जो होता है, ROM एक ऐसी मेमोरी होती है जो क्या करता है, कंप्यूटर को बूट करने में काम करता है, यानी कंप्यूटर के बायोस को इसमें स्टोर किया जाता है, जो कंप्यूटर के क्या करते हैं, डाटा को रीड करने का काम करता है। और जो RAM होता है वो रीड और राइट दोनों का काम करता है। अब देखिए RAM जो होता है वो मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, यस RAM, डी RAM. अब देखिए हम बात करेंगे सबसे पहले डी RAM के बारे में, जिसका बोलते हैं Dynamic RAM. देखिए चीज हम और आपको बता दें, जब हम एक से अधिक मेमोरी होती है तो हम क्या करते हैं, उनको तुलनात्मक पढ़ते हैं। कैसे पढ़ते हैं? तुलनात्मक, कि ये मेमोरी इससे बेटर है। जैसे क्या होता है, जैसे घर में देखते हैं कोई दो बच्चा होता है तो हम क्या बोलते हैं, बड़ा वाला छोटे से बेटर है, छोटा वाला बड़े से बेटर है, या उसका काम उससे अच्छा है, ठीक। तो उसी तरीके से जब हम एक से अधिक मेमोरीज होती है तो हम क्या करते हैं, उनके कुछ गुण क्या करते हैं, तुलनात्मक रूप से पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे आप Dynamic RAM, Dynamic RAM की बात करें तो क्या करते हैं, ये बहुत अधिक रिफ्रेश होता है, यानी बार बार रिफ्रेश होता है। बार बार रिफ्रेश होने के कारण इसकी जो कार्य करने की गति होती है वो कम होती है, ठीक है। इसके जो काम करने, अब रिफ्रेश का मतलब यहाँ होता है इलेक्ट्रॉनिक चार्ज और डिस्चार्ज से, जिससे क्या होता है, इसमें जब बार बार रिफ्रेश होता है, बार बार रिफ्रेश होने के कारण विषय वस्तु को क्या करता है, बार बार ये मिटा देता है और जल्दी रिफ्रेश होने के कारण इसकी गति जो होती है वो कम होती है। दूसरा जो होता है आपका, देखिए जो यस RAM होता है, यस RAM क्या होता है, यस RAM डी RAM की अपेक्षा ज़्यादा तेज होता है। इसकी गति जो होती है क्या होती है, सीपीयू की घड़ी की गति के अनुसार रिफ्रेश होता है, इसलिए ये डी RAM की अपेक्षा डाटा को तेजी से स्थानांतरित यानी ट्रांसफर करता है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक डाटा डी RAM की अपेक्षा यस RAM तेजी से भेजता है। अब आती है आपकी स्टैटिक RAM, इसको भी यस RAM ही बोलते हैं। स्टैटिक RAM क्या होता है, एक ऐसी RAM है जो कम रिफ्रेश होती है। कम रिफ्रेश होने के कारण यह डाटा को मेमोरी में अधिक समय तक क्या करता है, रखता है। डी RAM की अपेक्षा यस RAM तेज तथा क्या होती है, महंगी मेमोरी होती है।
अब आता है रोम। अब देखिए ROM मेमोरी के नाम से ही पता चलता है, रोम का एक बार उच्चारण करें, रोम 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 मीन्स क्या, जैसे आप देखते हैं ना हाथों में रोए होते हैं, सेम उसी तरीके से मेमोरी होती है। जैसे जब हम कोई भागवत कथा या हम कभी सत्संग सुनने जाते हैं तो पंडित जी क्या कहते हैं कि भगवान को रोम रोम में बसा लो, यानी रोम रोम में बसा हुआ चीज कभी निकलता नहीं है। सेम उसी तरीके से कंप्यूटर की जो मेमोरी होती है उसमें जो ROM मेमोरी होती है उसमें जब हम किसी डाटा को बसा लेते हैं, यानी किसी डाटा को हम स्टोर कर देते हैं तो जल्दी निकलता नहीं है। यानी जो ये क्या कैसी मेमोरी होती है, ये ऑपरेटिंग मेमोरी होती है, इसको हम बोलते हैं। ये कंप्यूटर को क्या करते हैं, डाटा को रीड करने का काम करता है। जब हम कंप्यूटर को सबसे पहले बूट करते हैं, बूट करते समय जो सबसे पहला कार्य करता है वो कौन काम करता है, ROM काम करता है। ROM का कार्य होता है सिर्फ कंप्यूटर को बूट करते समय तक वर्क करना। ROM मेमोरी जो होती है वो कंप्यूटर के मदरबोर्ड के साथ इनबिल्ड होती है, ये अलग से आपको नहीं मिलती है। ROM मेमोरी कैसी मेमोरी होती है, नॉन वोलेटाइल, यानी ये अस्थायी मेमोरी कहलाती है। इसमें किसी भी डाटा को अगर हम एक बार स्टोर कर दें तो उसको डिलीट करना इतना आसान नहीं होता था। अब नहीं होता था क्यों? क्योंकि हम देखो आपको बताते हैं, ROM जो होता है वो मुख्यतः कितने प्रकार का, तीन प्रकार। कौन कौन सा? नंबर एक पी ROM। पी ROM का फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। दूसरा EPROM, erasable programmable read only memory. तीसरा EEPROM, programmable read only memory. अब देखिए हम छोटा सा आपको मस्ती से को लेके पढ़ाएंगे। पी ROM, पी ROM को अगर हम बात करें तो आज से कुछ दिन पहले हम पिक्चर में देखे और सुने भी हैं, जैसे पी ROM सेम वर्क ऐसे करता था जैसे रांझा और हीर का प्यार। रांझा और हीर का प्यार क्या था कि एक बार मोहब्बत हो गई, एक बार दोस्ती हो गई तो उसको तोड़ा नहीं जा सकता। अगर हम प्यार या मोहब्बत को तोड़ते या दोस्ती को तोड़ते तो क्या होगा, उसमें जन और धन दोनों की हानि होने की संभावना रहती थी, यानी दोनों अपने प्राण त्याग देंगे लेकिन एक दूसरे से दूर नहीं होंगे। सेम उसी तरीके से पी ROM में क्या था, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी में कि अगर हम डाटा को डालते समय अगर हमसे कोई गलती हो गई तो उस डाटा को हम इरेज नहीं कर सकते, भले ही हमारा मदरबोर्ड और ROM खत्म हो जाए। अगर हम डाटा को इरेज करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, हमारा मदरबोर्ड और रोम दोनों खत्म होने की संभावना रहती थी। फिर उसके बाद आया E P ROM, erasable programmable read only memory. अगर हम आज से 10 साल 20 साल पहले की बात करें तो आपका था पी रोम की तरह दोस्ती होती थी। फिर 2 4 10 साल की बात करें तो E P ROM, erasable programmable read only. E P ROM में क्या होता था, इसमें अगर हम डाटा को डालते समय कोई गलती हो जाती थी तो गलती अगर हुई तो उसको इरेज कर सकते थे, लेकिन इरेज करते समय, डिलीट करते समय हमें इसमें क्या करना पड़ता था, अल्ट्रा रेज किरणों का बौछार करना पड़ता था, यानी पराबैंगनी किरणों का क्या करना पड़ता था, पराबैंगनी किरणों का बौछार करना पड़ा था, पड़ता था। अगर पराबैंगनी किरणें आप सबको पता है कितनी खतरनाक होती हैं, किसी व्यक्ति पे पड़ जाए तो कैंसर जैसी या चर्म रोग जैसी बीमारी होने की संभावना रहती थी। तो इसमें भी क्या होता था कि अगर हम मान लो कोई ये व्यक्ति है, उदाहरण से एक बी व्यक्ति, अगर उससे दोस्ती हो गई तो अगर हम इसमें इन दोनों की दोस्ती में कुछ गलती हो गई, अगर इनको हम एक दूसरे से अलग करने की कोशिश करें तो इसमें जन और धन की हानि होने की संभावना होती थी, या फिर ये जाएगा या फिर ये जाएगा, और या फिर जो बीच में इनको तोड़ रहा है वो जाएगा। सेम उसी तरीके से ई पी रोम में क्या था कि अगर हम डाटा डालते समय कोई गलती हो गई, अगर उस डाटा को हम डिलीट करना चाहते थे तो या फिर हमारा मदरबोर्ड जाएगा या फिर RAM जाएगा। ये 95% संभावनाएं रहती थी, 5% संभावना रहती थी कि हम सक्सेस होते थे। ठीक, अब आता है E P ROM. E P ROM same as इस समय की जैसी की दोस्ती होती है, सेम उसी तरीके से है E P ROM, electronic erasable read only memory, जो कि आज के मदरबोर्ड में उपयोग किया जाता है कि अगर हमने कंप्यूटर में मेमोरी डालते समय कोई, सॉरी, मेमोरी में डाटा डालते समय कोई गलती होती है तो आसानी से हम इलेक्ट्रॉनिक रूप से अपने डाटा को इरेज कर सकते हैं, यानी उसको मिटा सकते हैं। सेम उसी तरीके से जैसे आज के डेट में किसी से हमने दोस्ती किया और ज़रा सा उससे गलत, हमसे गलती हुई या उसने हमसे कहा कि आओ चलते हैं माल टहलने, और आपने कहा मेरे पास पैसा नहीं है, आपको लात मारा, दूसरे के साथ हो गया। या कोई व्यक्ति है आपसे उसने दोस्ती किया, साथ में दोनों लोग टहलने निकले और आपने उसके टैक्सी का अपना टैक्सी किराया दिया और उसका टैक्सी का किराया नहीं दिया, तो उसकी दोस्ती खत्म। सेम उसी तरीके से ई ई पी रोम क्या है, आसानेबल, आराम से हम कोई गलती हुई तो उस डाटा को बिना मदरबोर्ड से कंप्यूटर निकाल, सॉरी RAM को निकाले, रोम सॉरी रोम को निकाले, बिना कंप्यूटर से हमें उसको हटाए, बिना अल्ट्रा रेज के बौछार के आसानी से अपने खराब डाटा को वहाँ से डिलीट कर सकते हैं। ठीक, ये हुआ आपका रोम। रोम कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, एक पी रोम, ई पी रोम और ई ई पी रोम। इस समय जो मदरबोर्ड में रोम प्रयोग हो रहा है कौन सा हो रहा है? E P, E E P ROM, यानी electronic programmable read only memory. अब हम बात करेंगे Secondary memory की। Secondary memory क्या होती है? Secondary memory को एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं। Secondary memory वह मेमोरी होती है जब हम कार्य करने के बाद अपने कंप्लीट डाटा को जिसमें हम सुरक्षित रखते हैं, सेव रखते हैं, वो हमारी क्या कहलाती है? Secondary memory. अब हम एक छोटा सा उदाहरण लें, लगभग लगभग सारे बच्चे किसान परिवार से होते हैं। देखते हैं जब हम खेती में, जैसे इस समय गेहूं की कटाई चल रही, और गेहूं को हम सबसे पहले कहाँ पे रखते हैं? भर के बोरी में। बोरी एक तरीके से क्या होती है? RAM मान लेते हैं कि RAM होती है, कि अगर मेमोरी इसमें है, यानी आप वर्क करते समय बारिश आई, आंधी आई और बोरी में गेहूं रखा है तो खराब होने का डर रहता है, या फिर हमने बोरी में रखा तो घुनने का डर रहता है, सड़ने का डर रहता है। सेम उसी तरीके से जब हम कंप्यूटर में वर्क कर रहे होते हैं, वर्क करते समय अगर एकाएक लाइट चली जाती है या किसी कारणवश कंप्यूटर हमारा बंद हो जाता है तो हमारा डाटा इरेज होने का डर रहता है। लेकिन उस डाटा को अगर हम सुरक्षित अपने Secondary memory यानी हार्ड डिस्क या Floppy Disk या पेन ड्राइव में सुरक्षित रख लेते हैं तो हमारा डाटा सुरक्षित रहता है। जैसे कि अपने गेहूं को अपने सुरक्षित गोदाम तक पहुंचा देते हैं तो वहां पे उस डाटा को हम क्या करते हैं, दवा या इन सारी चीज़ों से लगा के सुरक्षित रखते हैं। जब तक हम चाहते हैं तब तक सुरक्षित रखे रहते हैं, जब तक वहां से निकाल के उसको सेल नहीं करते हैं। जैसे हम अपने कंप्यूटर डाटा को हार्ड डिस्क में जब तक चाहते हैं तब तक सुरक्षित रखे रहते हैं, जब तक हम उसको डिलीट या इरेज नहीं करते हैं। अब हम बात करते हैं Secondary memory. Secondary memory में सबसे पहला आपका आता है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क क्या होता है? हार्ड डिस्क जो होता है वो कंप्यूटर के चुंबकीय डिस्क होती है, जिसके अंदर क्या करते हैं हम डाटा को स्टोर करते हैं। देखिए ये जो चुंबकीय डिस्क होती है इसमें ये एक कैसी होती है, चौखंटी डिस्क होती है, जिसको हम कंप्यूटर के अंदर अलग से लगाते हैं। कैसे लगाते हैं? अलग से लगाते हैं। ज़्यादातर हार्ड डिस्क कितनी होती है? चौवन सौ आरपीएम से बहत्तर सौ आरपीएम। आरपीएम क्या होता है? इसका स्पीड होता है। ये आरपीएम के स्पीड के हिसाब से इसमें डाटा स्टोर करने की क्षमता और कार्य करने की क्षमता अधिक होती है। अब उसके बाद दूसरा जो आपका आता है इसमें संरचना एवं कार्यविधि। अब देखिए जो हार्ड डिस्क होती है, हार्ड डिस्क ज़्यादातर कितने, हार्ड डिस्क में हम क्या करते हैं, डाटा को ये स्टोर करते हैं। हम कैसे स्टोर करते हैं? देखिए इसमें अलग अलग सेक्टर बटा होता है। अलग अलग सेक्टर के हिसाब से डाटा में एक सेक्टर में हम कितने स्टोर करते हैं, 512 बाइट डाटा को स्टोर करते हैं। तो डाटा को स्टोर एवं पढ़ने के लिए तीन तरीके का समय लगता है। सबसे पहला होता है सिक टाइम, लेटेंसी टाइम और ट्रांसफर रेट। और सिक टाइम क्या होता है? डिस्क में डाटा को रीड या राइट करने वाला ट्रैक तक पहुंचने में लगा समय। डिस्क में डाटा को रीड या राइट करने वाले ट्रैक तक पहुंचने में लगा समय क्या कहलाता है? सिक टाइम कहलाता है। यानी जब हम डाटा को रीड करते हैं, रीड और राइट करते समय क्या होता है, जब हम कहाँ तक जो ट्रैक तक पहुंचने में समय लगता है वो हमारा क्या कहलाता है? सिक टाइम कहलाता है। दूसरा होता है लेटेंसी टाइम। लेटेंसी टाइम क्या होता है? ट्रैक में डाटा को सेक्टर तक पहुंचने में लगा समय अब क्या कहलाता है? लेटेंसी टाइम कहलाता है। तीसरा क्या होता है? ट्रांसफर रेट। ट्रांसफर रेट क्या होता है? सेक्टर में डाटा को लिखने और पढ़ने में समय जो लगता है उसे हम क्या बोलते हैं? ट्रांसफर रेट बोलते हैं। अब दूसरा आता है Floppy Disk. Floppy Disk क्या होता है? Floppy Disk फाइबर की बनी हुई डिस्क होती है। Floppy Disk मुख्यतः दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? देखिए साइज के आधार पे ये दो होती है। नंबर एक होती है पाँच सही वन अपॉइंट टू व्यास वाली Floppy Disk और दूसरा पाँच सही वन अपॉइंट सॉरी थ्री सही वन अपॉइंट टू वाली Floppy Disk. अब देखिए पहली Floppy Disk जो होती है इसका आविष्कार सन कब हुआ था? उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। यह क्या थी? यह यह प्लास्टिक की जैकेट से सुरक्षित रहती है। इसकी संग्रह क्षमता कितनी थी? तीन सौ साठ के बी से two point four four M B तक होती है। दूसरा जो क्या होता है, इसका प्रयोग कब क्या सर्वप्रथम एप्पल कंप्यूटर में किया गया था, जो कि पिछली फ्लाफी की अपेक्षा छोटी होती है। इसकी संग्रह क्षमता कितनी होती है? तीन सौ दस के बी होती है। इसमें two point eight eight M B तक होता है। लेकिन ज़्यादातर हम डिस्क के तौर पर किसका उपयोग करते हैं? हार्ड डिस्क का उपयोग करते हैं। फिर आता है मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप आपको सबको पता है, जो सबसे पहले बाजो बाजा में एक कैसेट होती थी जिसमें एक रील लगी होती थी जो कि एक टेप के तरीके से वर्क करता था, जैसे कि आपके सामने है। इसको हम क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक टेप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक टेप बोलते हैं, जिसमें हम डाटा को स्टोर करते हैं, जिसको जिसमें जैसे कोई भी सॉन्ग, वीडियो, गाना इत्यादि को स्टोर करके हम क्या करते थे, बैकअप के बैकअप तैयार करने का काम करते थे। दूसरा आता है ऑप्टिकल डिस्क। ऑप्टिकल डिस्क क्या होता है?
ऑप्टिकल डिस्क देखिए दो प्रकार के होते हैं, होता है CD और एक DVD. देखिए इनका कार्य और के आधार पर इनको दो भागों, कितने भागों में? दो में, एक CD और एक DVD. अब देखिए तीसरा आता है फ्लैश ड्राइव। फ्लैश ड्राइव को हम क्या बोलते हैं? पेन ड्राइव, जो एक छोटी स्टोरेज ड्राइव होती है जिसको हम क्या कर सकते हैं, अपने डाटा ये आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं। दूसरी चीज़, इसके अंदर स्टोर किए गए डाटा को हम जो चाहे जो उसमें इरेज कर सकते हैं। यानी इसका उपयोग हम एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डाटा को ट्रांसफ़र करने के लिए उपयोग करते हैं। तीसरा आता है स्नैक डिस्क यानी मेमोरी कार्ड। मेमोरी कार्ड क्या होता है? मेमोरी कार्ड एक ऐसा कार्ड होता है जिसमें अलग अलग तरीके से four G B, three G B है, एक सौ अट्ठाईस जी बी तक मेमोरी आती है, जिनका उपयोग हम क्या करते हैं, सेम पेन ड्राइव की तरह अपने डाटा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ट्रांसफ़र करने का काम करते हैं। फिर आता है जिप कार्ड। जिप कार्ड क्या होता है? जिप ड्राइव एक छोटे पोर्टेबल डिस्क ड्राइव है जिसका उपयोग मुख्य रूप से व्यक्तिगत कम, कंप्यूटर फाइलों का बैकअप लेने और स्टोर करने के लिए किया जाता है। इसे ट्रेडमार्क जिप ड्राइव को कब चालू किया गया था? 1990 में। कब चालू किया गया? 1990 में। कब किया गया? 1990 में। ठीक, 1990 के मध्य में के में किया गया था। अब देखिए जिप ड्राइव को डिस्क दो आकार में आती है, एक 100 मेगाबाइट के आकार में जो वास्तव में 100, 431, 872 बाइट डेटा या 70 Floppy Disk डिस्क के बराबर होती है। दूसरा आता है 250 मेगाबाइट ड्राइव और डिस्क भी होती है। ठीक, ये ड्राइव जो होती है क्या करते हैं, जिप ड्राइव जो होती है वो डाटा को बहुत तेज़ी से ट्रांसफ़र करती है तथा इनकी जो क्षमता होती है बहुत टिकाऊ एवं विश्वसनीय होती है। यानी इसमें डाटा को हम स्टोर करके बहुत दिनों तक आसानी से बिना किसी वायरस के रख सकते हैं कि इसमें वायरस आने की संभावना कम रहती है। दूसरी आपके फाइल करप्ट होने की संभावना भी कम रहती है। तीसरा आता है आपको मैग्नेटिक टेप, जो कि हम पहले प्रयोग करते थे। मैग्नेटिक टेप और मैग्नेटिक डिस्क जैसे जैसे सेम होता है। इसमें क्या होता है, ये मैग्नेटिक डिस्क जो होते हैं एक स्टोरेज डिवाइस होती है जिसमें हम डाटा को राइट और री राइट और एक्सेस करने के लिए मैग्नेटेशन प्रक्रिया का प्रयोग करते थे। राइट यानी लिखने के लिए, री राइट फिर से करेक्शन के लिए, एक्सेस करने के लिए मैग्नेटेशन प्रक्रिया का उपयोग करते थे। यह एक चुंबकीय कोडिंग यानी इस पर एक चुंबकीय का लेयर लगा होता था के साथ कवर किया जाता था और टेक्स्ट, स्पार्ट और सेक्टर के रूप में डेटा संग्रहित करता था। हार्ड डिस्क, जिप डिस्क और Floppy Disk चुंबकीय डिस्क के समान उदाहरण, यानी हार्ड डिस्क हो या Floppy Disk हो या जिप डिस्क हो, ये सारे किसके अंतर्गत आते हैं? मैग्नेटिक डिस्क यानी चुंबकीय डिस्क के अंतर्गत आते हैं। धन्यवाद। ये हुआ आपके मेमोरी के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।